हेलो दोस्तों, मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने channel Indian Institute of Stock Market में। जैसा कि आपको पता है, हमारी कैंडल पैटर्न की शानदार सीरीज चल रही है, जिसमें हमने बुलिश एंगल्फिंग, बेरिश एंगल्फिंग, तेजी हो रही है तो कौन से कैंडल, मद्दी हो रही है तो कौन से कैंडल, किसका क्या सेटअप है, हर कैंडल के सेटअप की स्पेसिफिक बात करिए। अब हमें आगे क्या ध्यान रख के चलना है कि आज का जो पैटर्न है वो बहुत ही डेली पर शानदार तरीके से काम करता है। अब जो पैटर्न डेली पर अच्छे से काम करेगा, क्या हम उसमें इंट्राडे जाकर ट्रेड कर सकते हैं, इसकी भी चर्चा हम करेंगे। यहाँ पे ध्यान देने वाली बात क्या है, कैंडल का नाम है Bull Counter अटैक। इसके ऊपर ऑलरेडी मैंने एक शॉर्ट वीडियो बनाई है, पर शॉर्ट वीडियो में समझना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है, क्योंकि वहां पे हम क्या करते हैं कि सिर्फ और सिर्फ कैंडल्स के बारे में बताते हैं। अगर हमें उसके ऊपर सेटअप को समझना है तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, प्रॉपर तरीके से वीडियो को देख के समझना पड़ेगा। और वैसे भी आपको पता है कि ये हमारी कंटिन्यूएशन सीरीज है, जिसमें आपको क्या करना है, एक कॉपी और एक पेन का खर्चा करना है और सिस्टम आपके पास होगा ही, जिससे आपको बराबर रोज का रोज प्रैक्टिस करना है। जो भी candlestick pattern सीखा है, जो भी ऑप्शन स्ट्रेटेजी सीखी है, उसकी प्रैक्टिस करके आगे बढ़ते जाना है। अब यहाँ पे हमें ध्यान देने वाली बात क्या है, अब आई मुद्दे की बात कि ये candlestick pattern बनता कैसे। सबसे पहले समझते हैं कि ये कैसे बनता है, इसके सिग्निफिकेंस क्या है, और यहाँ पे ध्यान देने वाली बात क्या है, अगर मुझे इसे ट्रेड करना है तो ये कहाँ पर बनेंगे और ट्रेड करते वक्त क्या ध्यान रखना है, इस चीजों के बारे में हम बात करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे कि ये बनता कैसे। देखिए, आपको मद्दी मिल रही होगी तेजी के बाजार में। मजेदार बात क्या पता है, मद्दी मिल रही होगी तेजी के बाजार में, यानी कि यहां पर जो है तेजी चल रही होगी, ऐसी तेजी आ रही होगी और एक बड़ी मद्दी आई होगी, यानी कि तेजी चलते चलते दो तीन कैंडल लाल आ गए। ठीक, लाल आने के बाद आपको एक ऐसा हरा कैंडल दिखाई देता होगा। कभी आपने ध्यान दिया हो, निफ्टी के, बैंक निफ्टी के चार्ट पे जाके आप देखिएगा, आपको दिखाई पड़ेगा क्या कि इस प्रकार का candlestick pattern मिलेगा। आपने अधिकतर ये candlestick pattern निफ्टी पर देखा होगा। अब निफ्टी पर कैसे वर्क करेगा देखिए, प्राइस जो है वो नीचे खुलेगी और नीचे खुलने के बाद प्राइस पूरा कवर अप करेगी, ठीक है, और पूरा कवर अप करने के बाद प्राइस इस हिसाब से क्लोज आएगी। ऐसा जरूरी नहीं है कि कैंडल इसके आधे जाए। counter अटैक क्या है, तेजी का बाजार है, ध्यान रखिएगा। ये candlestick pattern हमें कहां मिलेगा, तेजी के बाजार में मिलेगा। प्रीवियस निफ्टी का डाटा उठा के देखिए, बैंक निफ्टी का डाटा उठा के देखिए, इस मिड कैप, स्मॉल कैप, किसी का भी आप जाके डाटा देखेंगे आपको ये candlestick pattern मिलेगा। अब यहाँ पे ध्यान देने वाली बात क्या है, क्या मुझे यहाँ पर एग्रेसिव बायर बनना चाहिए। सबसे पहले चीज रूल समझिए, ये हमारा है कैंडल नंबर 1, ठीक, ये हमारा हो गया कैंडल नंबर 2। तो पहला रूल क्या है, पहला रूल है कि कैंडल 2 जो है हमारा, ये रूल 1 है कि जो हमारा सेकेंड नंबर का कैंडल है it should gap down. तो रूल नंबर 1 क्या है हमारा कि candle green, candle number 2 should gap down and then cover up and close above the close of candle number 1, that is red candle. मतलब ये है कि यहां पर जो हमारा ग्रीन कैंडल है उसकी क्लोजिंग रेड कैंडल के ऊपर आनी चाहिए, उसके बराबर में आ सकती है, जी हाँ बिल्कुल चलेगी, दौड़ के चलेगी, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपने बाकी candlestick pattern की सीरीज देखी है तो मैंने बताया था कि हर कैंडल के अपने अपने कॉम्बिनेशंस होते हैं। ये एक प्रकार का पियर्सिंग पैटर्न है क्या? जी नहीं, बिल्कुल भी नहीं है। पियर्सिंग पैटर्न का रूल क्या था? पियर्सिंग पैटर्न का रूल था कि प्राइस यहीं की यहीं, ज्यादा नीचे नहीं खुलना चाहिए और ऊपर की तरफ आनी चाहिए। counter अटैक का मतलब क्या होता है, ये कैंडल ऊपर तक पहुंच गया। अब एक और एग्जांपल आप देखिएगा counter अटैक का, इसमें क्या होता है कि प्राइस जो है जैसी गिर रही होती है वैसी ही गिरती है, ठीक है, पहले क्या हो रहा होता है, पहले हो रही होती है तेजी, ठीक। तेजी होने के बाद ऊपर से हल्की फुल्की मद्दी होती है और एक कैंडल बनता है। यहां पर हमें लगता है कि मार्केट बहुत तेजी से जाने वाला है। अगले दिन बड़ा गैप डाउन भी होता है, प्राइस बड़ा गैप डाउन करती है और इतना मूव करती है, बस क्लोज के भी नीचे रह जाती है। ये भी एक प्रकार का Bull Counter अटैक है कि नहीं, यहाँ पर counter अटैक हुआ है, इतना नीचे प्राइस खुलने के बाद जंप मिला है। एग्जाम्पल चेक करना है, अभी दिखाऊंगा। बड़े फॉल के बाद ऐसा सिनेरियो बन रहा है, वो भी counter अटैक है। और तेजी चल रही है, तेजी में यहाँ पर रेड कैंडल बनने के बाद वहां पर अगर ऐसा कवर अप हो रहा है तो वो भी counter अटैक है। तो दो प्रकार के counter अटैक होते हैं। ये वाले counter अटैक बोलते हैं कि और तेजी की संभावना है, और ये वाले counter अटैक बोलते हैं कि प्राइस ने होल्ड किया है, इस वाले जोन पर होल्ड करेगी। ये वाले counter अटैक नीचे बनते हैं। ये कौन सा है, type 2। Type 1 counter attack क्या है, ये वाला सिनेरियो। अब अपन चलते हैं टाइप 1 और टाइप 2 दोनों चेक करेंगे, आपको कहां मिलेंगे ये भी मैं बताऊंगा। मैंने आपको बताया टाइप 2 हमें कहां मिलता है, नीचे पर। टाइप 1 हमें कहां मिलता है, ऊपर पर। टाइप 1 के क्या वर्किंग फॉर्मूले होते हैं और टाइप 2 के क्या वर्किंग फॉर्मूले होते हैं, इसकी अपन सीधी चर्चा चार्ट पर चल के करते हैं। अब अपन आ चुके हैं सबसे पहले एग्जांपल पे। यहाँ पे बात हो रही है टाइप 1 की। अब टाइप 1 पे आने के बाद हमें क्या देखना है कि ये सिर्फ बनता कैसे है, इसके सिनेरियो क्या होंगे, इसकी चर्चा अपन थोड़ी देर में करते हैं। तो जैसा कि आपको दिखाई दे रहा है, पहले यहाँ पे दो चीज देखिए, एक पैटर्न मुझे ये दिखाई दे रहा है और एक पैटर्न मुझे ये दिखाई दे रहा है। जितने भी लोगों को लग रहा है कि दोनों सेम है, दोनों में अंतर है, ये हमारा पियर्सिंग की तरफ ज्यादा जाता है। जितनों ने भी प्रीवियस वीडियो नहीं देखी, आप जाके पियर्सिंग पैटर्न वाली वीडियो देख सकते हैं, क्योंकि मैंने उसमें क्या बताया है, कैसे सिनेरियो से पियर्सिंग पैटर्न वर्क करता है, कहां पर बनता है और क्या मोमेंटम्स आते हैं। अब जो है आने वाली सीरीज में मैं बताऊंगा कि चार्ट पैटर्न्स कैसे वर्क करते हैं। पर यहाँ पे ध्यान देने वाली बात क्या है, मैंने आप लोगों को क्या बोला है कि 50K का कोर्स अपन बिल्कुल फ्री में कंप्लीट कर रहे हैं, जिसमें हमने ऑप्शन से शुरू किया था। ऑप्शंस को समझने के बाद हम कैंडल पैटर्न पे पहुंचे, कैंडल चार्ट पे पहुंचे, उसके बाद कैंडल चार्ट में हमें किन किन चीजों का ध्यान रखना है, ये सारी चर्चा मैंने करी। अब यहाँ से आगे क्या है, आगे है हमारे चार्ट पैटर्न्स, कि चार्ट पैटर्न्स वर्क कैसे करते हैं, कब कौन से सिनेरियो में कौन सा चार्ट पैटर्न काम करेगा, कहां पर काम नहीं करेगा। डिफरेंट डिफरेंट चार्ट पैटर्न्स अपन ढूंढेंगे और उसके बाद आगे की वर्किंग करेंगे। अब यहाँ पर क्या होता है, बहुत से लोगों को लगता है कि क्या ये ऑनलाइन कोर्स है, परचेस करना पड़ेगा कुछ। भाई कुछ परचेस नहीं करना है, पूरी सीरीज है, जीरो से शुरू हुई है 100% तक। आपकी खुद की मेहनत से ही आप ट्रेडिंग करना सीख सकते हो। टाइम वैल्यू, इंट्रिंसिक वैल्यू से शुरू हुई थी और कहां तक पहुंचने वाली है, चार्ट के पैटर्न्स तक, एडवांस लेवल के पैटर्न्स तक पहुंचने वाली है। तो वो चीज का हमें विशेष ध्यान रख के सीखना है। अब यहाँ पे देखिए कि जब प्राइस यहाँ से ऊपर से नीचे की तरफ खुली, दोनों पैटर्न जितने लोगों को भी सेम लग रहे हैं, सेम नहीं है। यहाँ देखिए ऊपर में प्राइस में क्या हो रही थी, रैली चल रही थी, जो मैंने आपको बताई। रैली चलेगी, उसके बाद एक सडन फॉल आएगा, रैली में सडन फॉल आएगा और वहां पर क्या होगा, ऐसा गैप अप गैप डाउन जो हुआ है उसको गैप डाउन होने के बाद पूरा कवर अप होगा। तो ये जो गैप डाउन होने के बाद कवर अप हुआ, ये हमारा क्या हो गया, bull का counter अटैक हुआ। और आप देखिए यहाँ से प्राइस होल्ड करी और उसके बाद अभी तक प्राइस 21,000 के नीचे नहीं गई है, मतलब यही bull का counter अटैक था। ये चीज का हमें ध्यान रखना। और ये हमारा पियर्सिंग पैटर्न है। अब आप अंतर देखिए, Bull Counter अटैक और पियर्सिंग पैटर्न में क्या अंतर है। पियर्सिंग पैटर्न का टेस्ट हुआ, जो कि मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया था, आप जाके देखिएगा कि पियर्सिंग पैटर्न का टेस्ट सेम कैंडल में अगले डे ही हो गया।
क्या counter अटैक का टेस्ट हुआ? नहीं हुआ। तो ये रहा था सिनेरियो अपना टाइप 1 का। अब यहाँ पर वर्किंग कैसे करी जाती है ये देखिए। अब यहाँ पे वर्किंग करने के लिए हमें क्या ध्यान रखना पड़ता है कि जैसे ही प्राइस मोमेंटम लेती है हमें अगले कैंडल का वेट करना है। अगर अगला कैंडल भी हमें ग्रीन मिलता है तो हम यहाँ से पोजीशन इंपुट करके ट्रेड कर सकते हैं। इसके लिए क्या कंफर्मेशन की जरूरत पड़ती है? कंफर्मेशन की जरूरत नहीं है। हम इसी दिन तैयार बैठे हैं कि अब अगर यहाँ से प्राइस नीचे की तरफ गैप डाउन होकर के नहीं गिरी तो मैं तेजी बना ले जाऊंगा और मार्केट वापस से ट्रेंडिंग मूव करेगा। ये वाला सिनेरियो कब निकल के आता है? जब प्राइस अगले दिन नीचे खुलती है। क्या प्राइस किसी भी सिनेरियो पर अगले दिन नीचे खुली? नहीं खुली। और अगर नीचे नहीं खुली है तो मुझे मोमेंटम मिल जाएगा। यही Bull Counter Attack की सबसे अच्छी खासियत है कि तेजी में एकदम से सेलर्स आए और bull ने वापस counter अटैक करके ट्रेंड को पलटी मार दिया। अब यहाँ पे ध्यान देने वाली बात क्या है कि ये था हमारा टाइप 1। अभी टाइप 2 का एग्जाम्पल चेक करते हैं और टाइप 2 में कैसे ध्यान रखना है वो देखने वाली बात है। क्या हुआ? Bull Counter Attack जिसकी मैं बात कर रहा था, क्या ये सपोर्ट के आसपास है? जी हाँ बिल्कुल, इस वाले जोन में एक अच्छा खासा सपोर्ट है, मतलब यहाँ पे एक डिमांड है। और बायर्स ने पोजीशंस कहाँ से होल्ड करी है? 1400 के लेवल्स के आसपास से, 1380 के आसपास से जो है बायर्स ने स्ट्रॉन्ग दम दिखाया है। अब यहाँ पे Bull Counter Attack होने के बाद प्राइस को ऐसे मूव कर देना चाहिए था, भाई ऐसा नहीं होता है। यही मैं बताना चाहता था। टाइप 1 और टाइप 2 में क्या अंतर है? अगर आपने टाइप 1 ध्यान से देखा हो तो टाइप 1 में मैंने क्या बताया था कि प्राइस इस हिसाब के सिनेरियो से होल्ड करनी चाहिए कि ऊपर की तरफ मोमेंटम करेगी। वहां पर क्या होता था, तेजी में बनता था और तेजी हो जाती थी। यहां पर क्या हो रहा है, मद्दी में बन रहा है। अगर मद्दी में बन रहा है तो यहाँ पे बुल्स सिर्फ प्राइस को होल्ड करना चाह रहे हैं, प्राइस को संभालना चाह रहे हैं। हमें यह ध्यान रखना है कि bull यहाँ से प्राइस को सिर्फ संभालना चाह रहा है। यहाँ से तेजी करने के लिए उन्हें एक स्पेसिफिक चार्ट पैटर्न लगेगा। अब वो चार्ट पैटर्न कैसा बनेगा, क्या बनेगा, एक अगर मेरे को इंटरप्रेट करना है तो मैं अभी हाल जो देख पा रहा हूँ डबल बॉटम की स्थिति के लिए मार्केट जा रहा है। और अगर डबल बॉटम के लिए नहीं जाएगा तो यहाँ से प्राइस एक बार नीचे निकल करके डराने के बाद एक जो फेक शेकआउट होता है, फेक शेकआउट लेने के बाद प्राइस इस हिसाब का मोमेंटम करा सकता है। देखने वाली बात क्या है, मार्केट जब तक रिटेलर्स को और अच्छे प्लेयर्स को बाहर नहीं निकालता डरा करके, तब तक तेजी नहीं बनाता है। स्टॉक्स फंडामेंटली अच्छा होगा तो मार्केट घूम के तेजी करेगा ही। ध्यान रखने वाली बात क्या होती है कि आपको कौन सा पैटर्न मिल रहा है वो बता रहा है कि बायर्स है कि नहीं है, तो इस हिसाब से एनालाइज किया जाता है। अब अपन चलते हैं एक आध एग्जाम्पल और देखने जहां पर हम टाइप 1 टाइप 2 के कंपेरिजन करेंगे। जैसे कि अब आप देख पा रहे हैं यहाँ पे हमें फिर से टाइप 1 Bull Counter Attack मिला है। अब ये टाइप 1 Bull Counter Attack कहां पर है, मैं 2 मिनट स्क्रीन से हट रहा हूं, आप एक बार खुद ढूंढिए, फिर मैं मार्क करता हूं। तो I hope आप लोगों ने वीडियो पॉज करके ढूंढा होगा कि टाइप 1 counter अटैक आपको कहां दिखाई दे रहा है। ध्यान से देखिए, बिल्कुल सामने ही आंखों के आपको टाइप 1 counter अटैक दिखाई देगा कि प्राइस ने जो है नीचे खुली, नीचे खुलने के बाद तेजी का बाजार था, तेजी का बाजार चल रहा है, तेजी के बाजार में अभी तक मुझे कहीं पर भी counter अटैक नहीं मिला। फिर एकदम सडन फॉल आया, सडन फॉल में bull ने क्या बोला, नहीं counter अटैक भाई, नीचे खुला मार्केट और ऊपर ड्रैग कर गया, और ऐसा ड्रैग नहीं करा, अच्छा खासा ड्रैग करा। उसके बाद क्या हुआ, प्राइस ने होल्ड करा, एक बार सेलर्स ने फिर पुश किया और चेक करने का प्रयास किया कि क्या गिरेगा, पर प्राइस वहीं से होल्ड करी। दूसरा सिनेरियो देखिए, इसी जगह से counter अटैक हुआ था और इसी जगह के आसपास से प्राइस ने दोबारा से रिजेक्शन लेकर के प्राइस ने मोमेंटम करना शुरू किया।
तो ये चीज ध्यान देने वाली है कि टाइप 1 के जब तक counter अटैक्स नहीं निकल जाते, आप समझ जाइएगा कि मार्केट जो है वो ज्यादा बियरिशनेस नहीं दिखाएगा। मतलब अगर अब मैं यहाँ से मतलब अगर निफ्टी की बात करता हूँ तो निफ्टी पे हमने जो टाइप 1 सिनेरियो देखा था तो आपको एक चीज समझ में आई होगी कि वहां पर हमने Bull Counter अटैक अभी रिसेंटली देखा है। इसका मतलब वहां से एक चीज समझ में आती है कि मद्दी होने की जो संभावना बनेगी वो शायद तक 21,000 के नीचे ही बनेगी। मतलब यहाँ से स्ट्रक्चर अगर 21,000 के नीचे ब्रेक होगा तो हम बोलेंगे कि market is opening its correction cycle, मतलब वहां से फिर करेक्शंस की शुरुआत हो सकती है। उसके पहले मार्केट क्या कर रहा है, सिर्फ डरा करके लोगों को निकाल रहा है और नई तेजी बना रहा है। ये चीज का हमें विशेष ध्यान रखना है। अब एक और एग्जांपल देखते हैं अपन टाइप 2 का। अब अपन जो है एक और एग्जांपल आ चुके हैं टाइप 2 के। अब टाइप 2 कहाँ बना था, कोविड के समय पर बना था टाइप 2 एग्जांपल, जहां पे बुल्स ने counter अटैक किया था और ठीक उससे 1000 पॉइंट के आसपास के अंदर की रेंज में मार्केट ने मोमेंटम करना शुरू किया था। ध्यान रखने वाली बात क्या है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि Bull counter attack type 2 में बन गया मतलब तेजी हो जाएगी। टाइप 1 में बन रहा है मतलब तेजी होने की संभावना है, पर टाइप 2 में बन रहा है मतलब तेजी नहीं होगी। टाइप 2 में हमें यह पता चलता है कि ये वाला जो जोन है, जिस जोन से प्राइस ने होल्ड करा है वो क्या है, एक अच्छा डिमांड है, मतलब यहाँ से डिमांड आना शुरू होगी। जो कि अभी HDFC bank में आपको मैंने बताया कि टाइप 2 बन रहा है मतलब आपको तैयार रखना है कि ये डिमांड जोन बनने की शुरुआत है, और ठीक उसका विपरीत टाइप 1 बन रहा है मतलब मार्केट तेजी में तेजी करेगा। तो I hope आप लोगों को ये कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। जैसा कि यहाँ पर दिखाई दे रहा है टाइप 2 आया, प्राइस ने होल्ड करी, उसी जोन में प्राइस ने सबसे ज्यादा होल्ड करने का, जैसे उसका एक बार ब्रेकआउट लिया प्राइस मोमेंटम करती चली गई थी। तो इस हिसाब से वर्किंग होती है। अगर मैं मान के चल रहा हूँ कि आप लोगों ने अच्छे से नोट डाउन कर रहे हैं, टाइप 1 टाइप 2 आपने प्रॉपर तरीके से लिखा है, इसको आप अप्लाई करके खुद देखिएगा डिफरेंट डिफरेंट चार्ट्स पर, आपको समझ में आ जाएगा कि वर्किंग इसी हिसाब से होती है। अगर आप लोगों को हमारी ये सीरीज पसंद आ रही है जिसमें हम आपको फ्री ऑफ कॉस्ट बिल्कुल पढ़ा रहे हैं, तो मैं आपसे सिर्फ इतनी सी रिक्वेस्ट करूंगा कि आपकी फीस सिर्फ और सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब करना, इसके अलावा nothing else, we don't require anything else. हमारा मोटिव है कि free of cost stock market सिखाएंगे जीरो से लगा के एडवांस तक, और उसकी तैयारी में मैं चल भी रहा हूँ। आप लोगों के सामने एक सीरीज आई है, ये बेसिक टू एडवांस वाली सीरीज थी, फिर मैं बात करूंगा एडवांस टू सुपर एडवांस वाली सीरीज की भी हम चर्चा करेंगे। तो उसका ध्यान रखते हुए आपको क्या करना है, सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब करना है। अगर आपने अभी तक अपना डीमेट अकाउंट नहीं खुलवाया तो डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक मिल जाएगा, आप जाके अपना डीमेट अकाउंट ओपन करा सकते हैं। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।